नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे टाइफाइड की दवा के बारे में। टाइफाइड मतलब कि ऐसी बीमारी की जो स्पेशली बैक्टीरिया के कारण होती है और उसके इलाज के लिए जो दवाइयाँ यूज होती है उसके बारे में हम डिटेल में सीखेंगे आज के लेक्चर में, और जानेंगे कि किस तरह से टाइफाइड को ट्रीट किया जा सकता है, कौन से कॉम्प्लिकेशंस वगैरह होते हैं टाइफाइड के अंदर। तो सीखते हैं डिटेल में आज के लेक्चर में। तो ऐसे समझे कि आपको बहुत सारी बीमारियों के बारे में सीखना है, उनके उपचार के बारे में सीखना है, दवाइयों के बारे में सीखना है, तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो अब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं टाइफाइड के बारे में। तो टाइफाइड जो एक ऐसी मेडिकल कंडीशन है कि जो स्पेशली साल्मोनेला टाइफी बैक्टीरिया के कारण होती है, और ये बैक्टीरिया का जो संक्रमण है वो जब आपको होता है तो उसके कारण ये बीमारी जो है वो हो सकती है, और इसको एंटेरिक फीवर भी कहा जाता है या फिर स्लो फीवर भी उसको कहा जाता है। तो यहाँ पे जो आप देख रहे हैं साल्मोनेला टाइफी करके जो बैक्टीरिया देख रहे हैं, तो जब भी ये बैक्टीरिया आपके शरीर के अंदर एंटर होते हैं तो उसके कारण ये प्रॉब्लम जो है वो आपको हो सकती है। तो ये जो बैक्टीरिया जो आप डायग्राम में देख रहे हैं इस तरह से रोड शेप के बैक्टीरिया होते हैं, और ये खासकर ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया कहे जाते हैं कि यहाँ पे भी आप डायग्राम में देख सकते हैं कि इस तरह से रोड शेप के ये बैक्टीरिया होते हैं कि जो टाइफाइड होने के लिए स्पेशली रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो अब जानना जरूरी है कि ये बैक्टीरिया का संक्रमण आपको होता कैसे है। तो सबसे पहले ये जो बैक्टीरिया है वो कॉन्टामिनेटेड फूड के अंदर या फिर कॉन्टामिनेटेड वाटर के अंदर प्रेजेंट होते हैं, और जब भी आप उस टाइप का कुछ खाना खा लेते हैं, पानी पी लेते हैं, तो वो आपके शरीर के अंदर एंटर होते हैं। या फिर हाइजीनिक फूड आप यूज नहीं करते या फिर पर्सनल हाइजीन अच्छे से मेंटेन नहीं करते तो भी ये प्रॉब्लम हो सकता है। तो यहाँ पे जो आप देख रहे हैं कि जो कॉन्टामिनेटेड वाटर है, कि जो दूषित पानी कहा जाता है, कि पानी काफ़ी गंदा है और ऐसा पानी समझे कि पीने में आता है, तो उसके कारण भी ये प्रॉब्लम आपको हो सकती है। Because ये जो दूषित पानी होता है या फिर जो कॉन्टामिनेटेड वाटर होता है उसके अंदर ये साल्मोनेला टाइफी बैक्टीरिया जो है वो खासकर प्रेजेंट होते हैं और उसके कारण ये बीमारी आपको हो सकती है। उसी तरह से जो फूड होता है कॉन्टामिनेटेड, जहाँ मान लो कोई सब्जी वगैरह है या फिर प्रोसेस फूड भी है, तो उसके अंदर भी समझो कि अच्छे से कोई कंडीशन मेंटेन नहीं की गई, स्टोरेज कंडीशन, और उसके कारण उसके अंदर भी बैक्टीरिया की ग्रो हो सकती है। और मान लो उसके अंदर साल्मोनेला टाइफी बैक्टीरिया प्रेजेंट है और उस टाइप का फूड आप ले लेते हैं तो भी आपको ये प्रॉब्लम जो है वो हो सकता है। फिर तीसरा एक रीज़न बनता है कि आप अच्छे से हैंड वॉश नहीं करते, कि आप खाना बनाने वक्त या फिर खाने खाने से पहले आप अच्छे से हैंड वॉश नहीं करते, या फिर आप वॉशरूम वगैरह यूज़ करते उसके बाद भी अच्छे से हैंड वॉश नहीं करते, मतलब कि एक प्रॉपर पर्सनल हाइजीन आप मेंटेन नहीं रखते तो भी ये बीमारी जो है वो हो सकती है।
तब उसके कुछ सिम्टम्स देखें तो सबसे पहले लंबे समय तक पेशेंट को जो है वो फीवर रहता है, बुखार रहता है और उसका जो टेम्परेचर है वो कई बार 40 डिग्री तक भी हो जाता है। 104 डिग्री जो फ़ारेनहाइट टेम्परेचर होता है वहाँ तक भी टेम्परेचर जा सकता है बुखार के अंदर। काफ़ी ज़्यादा सिर दर्द होता है, नोजिया वॉमिटिंग होती है पेशेंट को, भूख कम हो जाती है, कुछ लोगों को कॉन्स्टिपेशन हो जाता है या फिर कुछ लोगों को उसके कारण डायरिया हो जाता है। तो यहाँ पे आप अच्छे से सिम्टम्स देख सकते हैं कि पूरे बॉडी के ऊपर कि मान लो जब भी किसी को इस टाइप का प्रॉब्लम हुआ है तो सबसे पहले स्वेटिंग मतलब कि उसको पसीना होता है बहुत ज़्यादा, और चिल्स यानी कि ठंड लगती है, फीवर रहता है बॉडी के अंदर, सिर दर्द भी उसको फील होता है, फिर वॉमिटिंग होती है, और रोज स्पॉट मतलब कि लाल लाल दाने बन जाते हैं आपके शरीर के ऊपर, एब्डोमिनल पेन होता है और कुछ केसेस में डायरिया या फिर कुछ केसेस में कॉन्स्टिपेशन जो है वो देखने को मिलता है। तो यहाँ पे जो आप देख रहे हैं कि इस तरह से रेड स्पॉट जो है वो बॉडी के ऊपर पेशेंट के बन जाते हैं कि इस तरह से आप देख सकते हैं कि लाल दाने जैसा बन जाता है। फिर जो स्टमक एरिया होता है वहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा दर्द होता है, पेन होता है। तो इस तरह के सिम्टम्स जो है वो देखने को मिलते हैं। तो अब जान लेते हैं कि ये बीमारी जो है वो कितने दिनों तक आपके शरीर में रह सकती है। तो 7 से लेकर 14 दिन तक ये प्रॉब्लम जो है वो आपको हो सकता है। और मान लो कोई Treatment नहीं करा था तो ये बीमारी जो है वो 3 से लेकर 4 सप्ताह तक भी बढ़ सकती है। पर मान लो आप अच्छे से Treatment करा लेते हैं और आपकी बॉडी जो है वो सामने रिएक्ट भी करते हैं अच्छे से वो भी Treatment के सामने, तो आप 3 दिन से लेकर 30 दिन तक आप ठीक हो सकते हैं। तो अब जानना जरूरी है कि प्रॉपर टाइम पे ये बीमारी का डायग्नोसिस कैसे किया जा सकता है। तो डायग्नोसिस के लिए एक टेस्ट की जाती है जिसका नाम है विडाल टेस्ट। कि विडाल टेस्ट जब परफॉर्म किया जाता है कि उससे पता चलता है कि टाइफाइड जो है वो पॉजिटिव है या फिर नेगेटिव है। तो अब बात करते हैं आगे Treatment की कि Treatment के लिए कौन से अलग अलग ऑप्शन सिलेक्ट किए जाते हैं टाइफाइड के अंदर। तो सबसे पहला जो पेशेंट है उसको काफ़ी ज़्यादा पानी देना चाहिए कि मिनिमम 3 से लेकर 4 लीटर जितना पानी जो है वो पेशेंट को लेना चाहिए। अच्छे से फ्रेश वाटर आपको उसको देना चाहिए जिसके अंदर कोई भी टाइप का कॉन्टामिनेशन नहीं है। या फिर एक हैबिट बना सकते हैं कि पानी को अच्छे से उबाल सकते हैं आप, और उबालने के बाद वो पानी को ठंडा करके अच्छे से उसको फिल्टर करके पेशेंट को दे सकते हैं कि जिससे बीमारी जो है उसकी ठीक हो जाए और ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो। दूसरा ऑप्शन यहाँ पे बनता है कि आप पानी तो दे ही रहे पर साथों साथ जो फ्रेश फ्रूट जूस होते हैं वो भी पेशेंट को देना चाहिए, जैसे कि ऑरेंज का जूस वो ले सकता है, कीवी वगैरह है, बीट रूट का भी जूस ले सकता है, फिर जितना भी लेमन जूस भी पेशेंट ले सकते हैं कि जितने भी अलग अलग फ्रेश फ्रूट्स होते हैं उनका फ्रेश आपको जूस निकाल के पेशेंट को देना होता है। फिर कोकोनट वाटर भी यहाँ पे काफ़ी अच्छा ऑप्शन बनता है Treatment के अंदर कि जो फ्रेश कोकोनट्स होते हैं उसका जो वाटर है, उसका जो पानी है कि जिसको हम नारियल पानी कहते हैं या फिर कोकोनट वाटर कहते हैं, वो जो है वो पेशेंट को देना चाहिए।
अब आ जाती है मेडिकेशंस की। तो मेडिकेशंस में बात करें तो ये एक टाइप की बुखार की ही कंडीशन है, फीवर जिसको हम कहते हैं, एंटेरिक फीवर कहते हैं या फिर स्लो फीवर। तो उसके लिए ज़रूरी है कि महासुदर्शन घनवटी जो है वो यूज़ करना ज़रूरी है कि कोई भी जो फार्मास्यूटिकल्स कंपनी है हर्बल्स के अंदर, आयुर्वेदिक्स के अंदर, तो उसमें से कोई भी कंपनी के आप ये प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैंने एक आपको दिखाई है कि बैद्यनाथ भी ये प्रोडक्ट बनाता है और झंडू का भी एक प्रोडक्ट देख सकते हैं जिसका डोज रहता है कि 2 या 4 टैबलेट आप दिन में 2 या 3 बार जो है वो ले सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन बनता है कि ये ज़रूर से लेना चाहिए कि जब भी किसी को टाइफाइड फीवर है। फिर दूसरा एक ज़रूरी है इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए और गिलोय घनवटी का यूज़ करना। तो गिलोय के भी बहुत सारे अलग अलग कंपनीज बनाते हैं, जैसे कि आप पतंजलि का यहाँ पे प्रोडक्ट देख सकते हैं, झंडू का भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो जो भी आप कंपनी प्रेफर करते हो उसके अकॉर्डिंग टू आप उसकी प्रोडक्ट ये ले सकते हैं। तो उसका भी डोज खासकर ये रहता है कि एक टैबलेट दिन में एक बार या फिर 2 बार या फिर पेशेंट 3 बार भी उसको ले सकता है। अब बात आती है एंटीबायोटिक्स की, because ये जो बीमारी है वो बैक्टीरिया के कारण होने वाली बीमारी है कि जैसे हमने आगे बात की कि साल्मोनेला टाइफी करके जो बैक्टीरिया है उसके कारण ये बीमारी होती है। तो उसको ठीक करने के लिए एंटीबायोटिक्स का लेना काफ़ी ज़रूरी बनता है यहाँ पे। तो एक प्रोडक्ट देख सकते हैं हम सिप्रोफ्लॉक्सासिन करके। तो जो फ्लॉक्सासिन आते हैं जैसे लीवोफ्लॉक्सासिन है, सिप्रोफ्लॉक्सासिन है, ओफ्लॉक्सासिन है, तो वैसे एंटीबायोटिक्स जो है वो पेशेंट को दी जाती है और उनका जो डोज रहता है वो खासकर दिन में एक बार या फिर दिन में 2 बार जो है वो पेशेंट ले सकता है ये 500 मिलीग्राम के टैबलेट्स। अगर ये उसको सूट नहीं होते तो दूसरा एक ऑप्शन बनता है एजिथ्रोमाइसिन का, कि एजिथ्रोमाइसिन में 500 मिलीग्राम के समझे कि आप ये टैबलेट यूज़ कर रहे हैं तो सिर्फ एक ही टैबलेट दिन में लेनी होती है। ये मानो कि पहले दिन के लिए है, ये दूसरे दिन के लिए और ये तीसरे दिन के लिए। तो इस तरह से एक ही टैबलेट ली जाती है और मैक्सिमम आप 3 दिन तक ले सकते हैं। और उससे भी समझो कि आपको ठीक नहीं होता तो फिर उसका जो डोज जो है वो वापस दूसरे 3 दिन के लिए रिपीट किया जा सकता है। एजिथ्रोमाइसिन में 250 mg का भी ऑप्शन रहता है। तो अगर आप 250 mg की यूज़ करते हैं टैबलेट तो एक टैबलेट जो है वो दिन में 2 बार लेनी होती है। तो ये टैबलेट समझो कि आप मॉर्निंग में लेते हैं तो दूसरा इवनिंग में अच्छे से खाना खाने के बाद जो है वो पेशेंट उसको यूज़ करते हैं। फिर एजिथ्रोमाइसिन से भी ठीक नहीं होता तो समझो कि आईवी Treatment लेनी पड़ती है। तो उसमें सेफ्ट्रिएक्सोन का ऑप्शन रहता है कि जिसका 1 ग्राम या फिर 2 ग्राम के इंजेक्शन अवेलेबल होते हैं कि जिसको आईवी और आईएम दोनों तरीके से जो है वो लगाया जा सकता है। और उसका जो डोज रहता है 1 से लेकर 2 ग्राम जितना रहता है आईवी या फिर आईएम से पूरे दिन के लिए। तो यहाँ पे एक प्रोडक्ट देख सकते हैं आप मोनोसेप करके, तो ये 1 ग्राम में भी अवेलेबल है, 2 ग्राम में है और आईवी एंड आईएम दोनों तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं। पर ध्यान ये रखना है कि जब भी आईवी में उसको यूज़ किया जाता है तो अच्छे से डाइल्यूट किया जाता है, जैसे कि आईवी ड्रिप्स के अंदर इसको मिक्स करके जो है वो पेशेंट को लगाया जाता है।
आगे जो है ऑप्शन पैरासीटामोल का, because बुखार यहाँ पे रहता है, टेम्परेचर प्रेशर का पेशेंट का बढ़ सकता है, तो ऐसे कंडीशन में पैरासीटामोल देना जरूर रहता है। तो कोई भी पैरासीटामोल चाहे 650 mg में हो या फिर 500 मिलीग्राम में हो, जब भी बुखार पेशेंट का बढ़ता है तो ऐसी कंडीशन में ये एक टैबलेट दिन में एक बार, दो बार या फिर मैक्सिमम 3 बार भी ले सकता है। पर ध्यान ये रखना है उससे ज़्यादा टैबलेट नहीं लेनी चाहिए, because paracetamol के हाई डोज के कारण या फिर एक्सेसिव यूज़ के कारण आपके पेट में अल्सर हो सकती है, लीवर खराब हो सकता है, किडनीज के ऊपर भी असर हो सकती है, तो ये खास आपको ध्यान रखना है। फिर पेशेंट को समझो कि वॉमिटिंग भी हो रही है, तो वॉमिटिंग रोकने के लिए वॉमिस्टॉप करके आप एक प्रोडक्ट देख सकते हैं आप, डोमपेरिडोन उसका मेन सॉल्ट कंटेंट है कि जो 10 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में ये टैबलेट अवेलेबल होती है। तो ये टैबलेट जो वो जब भी ऐसा वॉमिटिंग जैसा फील होता है, तो जब भी आपको ऐसा फील होता है तो उस वक्त पेशेंट जो है वो ले सकता है, दिन में 1 या 2 टैबलेट जो है उसके ले सकते हैं। अब पेशेंट समझो कि ठीक हो जाता है, टाइफाइड में से रिकवर हो जाता है, तो रिकवरी के बाद कई बार क्या होता है कि पेशेंट के बॉडी के अंदर काफ़ी वीकनेस आ जाती है, कमजोरी आ जाती है। तो एक बार टाइफाइड का आपका टेस्ट नेगेटिव हो गया, आप अच्छे से ठीक हो गए, तो उसके बाद जो है वो आपको multivitamin and multi mineral start करने चाहिए। मिनिमम 30 दिन तक उसको लेने चाहिए। कि यहाँ पे एक हम प्रोडक्ट देख रहे हैं जिंकोविट करके, कि जो एक न्यूट्रास्यूटिकल प्रोडक्ट है कि जिसके अंदर मल्टीविटामिन्स भी है, मल्टी मिनरल्स भी प्रेजेंट है और ग्रेप सीड का एक्सट्रैक्ट है। तो ऐसे बहुत सारे मल्टीविटामिन मल्टी मिनरल्स मार्केट में अवेलेबल होते हैं, तो उनमें से कोई भी आप ले सकते हैं। टाइफाइड में से ठीक होने के बाद लेना होता है ये। फिर अब तो प्रिवेंशंस के लिए वैक्सीन्स का भी ऑप्शन अवेलेबल है, कि जो बच्चों को लगाई जाती है खासकर, या फिर उनके टैबलेट्स या फिर कैप्सूल्स जैसा भी अवेलेबल होता है। तो यहाँ पे आप हम एक प्रोडक्ट देख सकते हैं वीवो टिप करके, कि जो मेडिकल सुपरविजन के अंदर ये वैक्सीन को जो वो दी जाती है। दूसरी भी एक वैक्सीन यहाँ पे आप देख सकते हैं, टाइप बार करके ये देख सकते हैं। और उसके अलावा भी एक और ऑप्शन रहता है वैक्सीन का कि ये देख सकते हैं आप पेडा टाइप करके है। तो ये अलग अलग वैक्सीनेशंस के भी ऑप्शंस रहते हैं टाइफाइड बुखार को ठीक करने के लिए। तो ऐसे ही समझो कि आपको डिटेल में सीखना है बहुत सारी बीमारियों के बारे में, दवाइयों के बारे में, तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऊपर। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। या फिर डिटेल में स्टडी मटेरियल वगैरह एक्सेस करना है, मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन करना है, तो आप हमें ज़रूर से व्हाट्सएप करें, आपको डिटेल में जो वो जानकारी दी जाएगी। So good luck and all the best.